दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित प्रारंभिक अर्हता परीक्षा यानी पेट परीक्षा के लिए पाठ्यक्रम के अनुसार परीक्षोपयोगी और संभावित अध्ययन सामग्री के अंतर्गत आज की वीडियो में हम पेट परीक्षा के पाठ्यक्रम के दूसरे यूनिट भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे, जिसमें स्वाधीनता आंदोलन के प्रारंभिक वर्ष, स्वदेशी तथा सविनय अवज्ञा आंदोलन, महात्मा गांधी तथा अन्य नेताओं की भूमिका, क्रांतिकारी आंदोलन तथा उग्र राष्ट्रवाद का उदय, विधायी संशोधन तथा ब्रिटिश इंडिया एक्ट 1935, भारत छोड़ो आंदोलन, आज़ाद हिंद फौज और नेताजी सुभाष चंद्र की भूमिका से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को वन लाइनर फॉर्म में प्रस्तुत किया गया है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित प्रारंभिक अर्हता परीक्षा का दूसरा भाग, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। दोस्तों, इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं परीक्षाओं की दृष्टि से उपयोगी, उनको हम कवर कर रहे हैं। देखिए, आज की वीडियो का जो पहला पार्ट है वो है स्वाधीनता आंदोलन के प्रारंभिक वर्ष से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। देखिए दोस्तों, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, जिसको भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा जाता है, इस क्रांति की शुरुआत जो है 10 मई को मेरठ से हुआ था। तो देखिए, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रारंभ 10 मई को मेरठ से हुआ था। और अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संग्राम का प्रतीक क्या था? ये था कमल और रोटी। देखिए, अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संग्राम का जो प्रतीक था वो कमल और रोटी था। अगला है दोस्तों, बरेली में रुहेलखंड के भूतपूर्व शासक के उत्तराधिकारी खान बहादुर ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की रहनुमाई की थी। तो देखिए, बरेली में खान बहादुर खान ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का जो है नेतृत्व किया था। इसके अलावा रानी लक्ष्मीबाई, दोस्तों रानी लक्ष्मीबाई जिनको झांसी वाली रानी कहा जाता है, इनका मूल नाम मणिकर्णिका था। इनका जन्म 19 नवंबर 1835 को गोलघर वाराणसी में हुआ था। देखिए, रानी लक्ष्मीबाई अठारह सौ सत्तावन के संग्राम की जो है नायिका मानी जाती हैं। इनका मूल नाम मणिकर्णिका था। इनका जन्म 19 नवंबर 1835 को गोलघर वाराणसी में हुआ था। दोस्तों, यहाँ से प्रश्न इस तरह के पूछे जाते हैं कि रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम क्या था? मनु, मनु भी था इनको कहा जाता था, और मूल नाम मणिकर्णिका था। एक प्रश्न यहाँ से बनता है कि रानी लक्ष्मीबाई का जन्म स्थल कहाँ है? तो ये वाराणसी में है। दोस्तों, 14 वर्ष की उम्र में लक्ष्मीबाई का विवाह झांसी के महाराजा गंगाधर राव के साथ हुआ था।
लखनऊ में दोस्तों, लखनऊ में या जो अवध क्षेत्र है वहां पर अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? बेगम हजरत महल ने। दोस्तों बेगम हजरत महल ने अपने अल्पवयस्क बेटे विरजिस कादिर को नवाब घोषित किया और प्रशासन की बागडोर अपने हाथ में ले ली थी। तो देखिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में लखनऊ में या लखनऊ में विद्रोह का नेतृत्व बेगम हजरत महल ने अपने अल्पवयस्क बेटे बिरजिस कादिर की ओर से उनको नवाब घोषित करके किया था। कानपुर की बात की जाए तो प्रश्न आता है कि कानपुर में दोस्तों अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो कानपुर में 5 जून अठारह सौ सत्तावन को नाना साहब, जिनका मूल नाम या वास्तविक नाम नाना धोंधो पंत था, धोंधो पंत था, इनको पेशवा मानकर स्वतंत्रता की घोषणा की गई। और अजीमुल्ला खां दोस्तों ये नाना साहब के सलाहकार थे। तात्या टोपे, दोस्तों तात्या टोपे का जन्म 1814 में और उनकी मृत्यु अठारह सौ उनसठ में हुई थी। इनका मूल नाम या वास्तविक नाम रामचंद्र पांडुरंग था। तो देखिए तात्या टोपे जो कि जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के एक स्वतंत्रता सेनानी या सेनापति थे, इनका मूल नाम रामचंद्र पांडुरंग था। एक प्रश्न आता है दोस्तों अठारह सौ सत्तावन में जगदीशपुर, जगदीशपुर बिहार में है, जगदीशपुर में विद्रोह की अगुवाई करने वाले कुंवर सिंह बिहार के तत्कालीन शाहाबाद जिले, जो कि वर्तमान में भोजपुर जिले में है, वहां से संबंधित थे। और देखिए आउवा के ठाकुर कुशल सिंह ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों और जोधपुर की संयुक्त सेना को पराजित किया था। एक प्रश्न देखिए, आउवा के ठाकुर कुशल सिंह अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों और जोधपुर की संयुक्त सेना को पराजित किया था इन्होंने। और देखिए मौलवी अहमदुल्ला शाह, मौलवी अहमदुल्ला ने फैजाबाद में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को अपना नेतृत्व दिया था। दोस्तों मौलवी अहमदुल्ला ने भारत के विभिन्न धर्मानुयायियों का आह्वान करते हुए कहा कि सारे लोग काफिर अंग्रेजों के विरुद्ध खड़े हो जाओ और उन्हें भारत से बाहर खड़े खदेड़ दो। तो देखिए मौलवी अहमदुल्ला जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व फैजाबाद में किया था, इन्होंने विभिन्न धर्मों के अनुयायियों का आह्वान करते हुए कहा कि सारे लोग काफिर अंग्रेजों के विरुद्ध खड़े हो जाओ और उन्हें भारत से बाहर खदेड़ दो। दोस्तों एक प्रश्न ये भी पूछता है कि अठारह सौ सत्तावन का जो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था या अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो याद कर लीजिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था, जिसका शासनकाल अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ बासठ है।
इसके अलावा एक प्रश्न देखिए, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय बैरकपुर में lieutenant general sir John Bennett Hersey commanding officer थे। ये प्रश्न भी कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय बैरकपुर की छावनी में लेफ्टिनेंट जनरल कौन थे जो कि बैरकपुर के कमांडिंग ऑफिसर थे। तो उत्तर है lieutenant general sir John Bennett Hersey, ये बैरकपुर में कमांडिंग ऑफिसर थे। अब आइए देखते हैं शार्ट में अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी उसके भारतीय सेनापति कौन थे। देखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जगदीशपुर में इस क्रांति का नेतृत्व कुंवर सिंह ने किया था। लखनऊ में भारतीय सेनापति या लखनऊ में क्रांति का नेतृत्व बेगम हजरत महल ने किया था। कानपुर में नाना साहब और तात्या टोपे ने, झांसी में रानी लक्ष्मीबाई, दिल्ली में बहादुर शाह द्वितीय ने जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया था। दोस्तों इलाहाबाद में पूछता है, इलाहाबाद में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने? लियाकत अली ने। और बरेली में यानी रुहेलखंड क्षेत्र में खान बहादुर खान ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया था। अगला है दोस्तों 1855 में संथालों ने भागलपुर क्षेत्र के भगनीडीह तालुके में विद्रोह किया था। तो देखिए अठारह सौ सत्तावन से पूर्व जो विद्रोह हुए थे उसमें संथालों का विद्रोह महत्वपूर्ण है और 1855 में संथालों ने भागलपुर क्षेत्र के भगनीडीह तालुके में विद्रोह किया था। रंपा विद्रोह क्या है, इसके बारे में भी प्रश्न पूछा जाता है। दोस्तों आंध्र प्रदेश के गोदावरी जिले के उत्तर में स्थित रंपा पहाड़ी क्षेत्र में रंपा विद्रोह हुआ था और ये विद्रोह आदिवासियों का विद्रोह था जो साहूकारों के शोषण और वन कानूनों के विरुद्ध था। तो देखिए रंपा विद्रोह जो है ये आंध्र प्रदेश में हुआ था, रंपा के पहाड़ी क्षेत्र में, और आदिवासियों द्वारा किया गया ये विद्रोह साहूकारों के शोषण और वन कानूनों के विरुद्ध हुआ था। अगला तथ्य जो है मुंडा आदिवासियों के विद्रोह से संबंधित है। मुंडा आदिवासियों का विद्रोह 1899 से 1900 ईस्वी के बीच हुआ था और इसका नेतृत्व बिरसा मुंडा ने किया था। दोस्तों अठारह सौ पंचानवे में बिरसा ने अपने आप को भगवान का दूत घोषित किया था और मुंडा विद्रोह के नेता बिरसा मुंडा को उलगुलान यानी महान हलचल और इसके विद्रोह को उलगुलन या महाविद्रोह के नाम से जाना गया। तो ये प्रश्न पूछ लिया गया कि उलगुलान विद्रोह का नेता कौन था, तो आप जानते हैं कि उलगुलान विद्रोह का नेता बिरसा मुंडा था और बिरसा मुंडा को उलगुलान यानी महान हलचल और इसके द्वारा शुरू किए गए आंदोलन या विद्रोह को उलगुलन या महाविद्रोह के नाम से जाना जाता है।
दोस्तों, एक प्रश्न पूछता है कि दासता को या गुलामी को गैर कानूनी कब बनाया गया? तो देखिए, लॉर्ड एलनबरो के शासनकाल में अठारह के एक्ट संख्या पाँच, दोस्तों अठारह के पांचवें एक्ट ने गुलामी या दासता को गैर कानूनी बनाया गया था और ये था गवर्नर जनरल लॉर्ड एलनबरो का शासनकाल। दोस्तों, अगला है केशव चंद्र सेन ने 1872 में नेटिव मैरिज एक्ट को पारित कराने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तो 1872 के नेटिव मैरिज एक्ट को पारित कराने में केशव चंद्र सेन की महत्वपूर्ण भूमिका थी। दोस्तों, नेटिव मैरिज एक्ट से लड़के और लड़कियों की विवाह की न्यूनतम आयु कितनी की गई? तो देखिए, नेटिव मैरिज एक्ट से लड़कियों के लिए विवाह की न्यूनतम आयु चौदह वर्ष और लड़कों के लिए न्यूनतम अट्ठारह वर्ष निर्धारित की गई थी और इसको ब्रह्म विवाह अधिनियम भी कहा जाता है। शारदा अधिनियम, दोस्तों शारदा एक्ट जो था वो लड़कियों के या लड़कियों के विवाह के न्यूनतम आयु सीमा से संबंधित है। तो देखिए, शारदा अधिनियम के द्वारा लड़कियों के विवाह की न्यूनतम आयु सीमा चौदह वर्ष और लड़कों की अट्ठारह वर्ष निर्धारित की गई थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, थियोसोफिकल सोसाइटी। देखिए, थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना एक रूसी महिला मैडम एच पी ब्लावट्स्की, अमेरिकी सैनिक अधिकारी कर्नल अल्काट, विलियम क्वान जज एवं अन्य द्वारा 1875 में न्यूयॉर्क में की गई थी। तो थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना न्यूयॉर्क में की गई थी। रूसी महिला मैडम एच पी ब्लावट्स्की, अमेरिकी सैनिक अधिकारी कर्नल अल्काट, विलियम क्वान जज और अन्य लोगों के द्वारा थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना 1875 में न्यूयॉर्क में की गई। दोस्तों, थियोसोफिकल सोसाइटी का जो भारत में इसका जो मुख्यालय खोला गया, ये देखिए थियोसोफिकल सोसाइटी के संस्थापकों ने अठारह में मद्रास के पास अड्यार नामक स्थान पर सोसाइटी का मुख्यालय स्थापित किया, जो बाद में इसका अंतर्राष्ट्रीय कार्यालय बना था। यहाँ पर देखिए एक महत्वपूर्ण प्रश्न सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी यानी भारत सेवक समाज से संबंधित है। दोस्तों, महादेव गोविंद रानाडे के शिष्य गोपाल कृष्ण गोखले ने वर्ष 1905 में सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी यानी हिंदी में इसको पूछा जाए भारत सेवक समाज की स्थापना की थी। तो सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा की गई थी। गोपाल कृष्ण गोखले रानाडे के शिष्य थे। दोस्तों, गोपाल कृष्ण गोखले ने कांग्रेस के 21वें अधिवेशन जो वर्ष 1905 में बनारस में हुआ था उसकी अध्यक्षता की थी। और देखिए एक प्रश्न आता था, आता है कि महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे।
यहाँ पर देखिए वारेन हेस्टिंग्स। दोस्तों वारेन हेस्टिंग्स को 1774 ईस्वी में बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया था। तो गवर्नर को गवर्नर जनरल नाम जो है वो दिया गया था और इस आ, के द्वारा वारेन हेस्टिंग्स 1774 में बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया था। दोस्तों 1833 का जो चार्टर एक्ट था इसके द्वारा क्या बदलाव किया गया? तो 1833 ईस्वी के चार्टर एक्ट के द्वारा बंगाल का जो गवर्नर जनरल था उसको भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया था। और इस तरह से भारत का गवर्नर जनरल, पहला भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो उत्तर है 1833 में लॉर्ड विलियम बेंटिक को भारत का प्रथम गवर्नर जनरल बनाया गया। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों 1833 ईस्वी में लॉर्ड विलियम बेंटिक भारत का प्रथम गवर्नर जनरल बना था। अगला प्रश्न दोस्तों एशियाटिक सोसाइटी से संबंधित है। 15 जनवरी सत्रह सौ चौरासी को एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना के समय बंगाल के गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्स 1774 से 1785 थे। और एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना सर विलियम जोन्स के द्वारा की गई थी। यहाँ पर देखिए सुरक्षा प्रकोष्ठ या घेरे की नीति से कौन संबंधित है? तो दोस्तों सुरक्षा प्रकोष्ठ या घेरे की नीति से वारेन हेस्टिंग्स और लॉर्ड वेलेजली संबंधित थे। दोस्तों भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना किसने की थी? तो भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना लॉर्ड कॉर्नवालिस ने की थी और कॉर्नवालिस ने कानून की विशिष्टता का नियम जो इससे पूर्व नहीं था भारत में लागू किया था। तो देखिए भारत में न्यायिक सेवा या न्यायिक संगठन की स्थापना लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा की गई थी और कार-, कॉर्नवालिस ने कानून की विशिष्टता का नियम भारत में लागू किया था। दोस्तों कॉर्नवालिस, लॉर्ड कॉर्नवालिस को भारतीय सिविल सेवा या भारतीय नागरिक सेवा का जनक कहा जाता है। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने अपने न्यायिक सुधारों को सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी तक अंतिम रूप देकर उन्हें कॉर्नवालिस कोड या कॉर्नवालिस संहिता के रूप में प्रस्तुत किया था। तो कॉर्नवालिस कोड जो है सत्रह सौ तिरानवे का है। कॉर्नवालिस को दोस्तों भारतीय सिविल सेवा या नागरिक सेवा का जनक कहा जाता है। दोस्तों कुछ प्रश्न महत्वपूर्ण संगठनों से बनते हैं, उनके संस्थापक और स्थापना वर्षों से। कभी-कभी ये प्रश्न सीधे-सीधे पूछ लिए जाते हैं, लेकिन कभी-कभी इनको मिलान करने के लिए भी दे दिया जाता है। तो देखिए आत्मीय सभा, आत्मीय सभा की स्थापना 1815 में राजा राम मोहन राय के द्वारा की गई थी और राजा राम मोहन राय द्वारा स्थापित ये प्रथम संगठन था। ब्रह्म समाज, ब्रह्म समाज की स्थापना 1828 में राजा राम मोहन राय के द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना ब्रह्म सभा के रूप में की गई थी, बाद में इसका नाम ब्रह्म समाज कर दिया गया था। तत्वबोधिनी सभा, दोस्तों तत्वबोधिनी सभा के संस्थापक देवेंद्र नाथ टैगोर रहे और अठारह में तत्वबोधिनी सभा की स्थापना की गई थी। प्रार्थना समाज के संस्थापक डॉक्टर आत्माराम पांडुरंग थे और अठारह सौ सड़सठ में दोस्तों प्रार्थना समाज की स्थापना की गई थी। आर्य समाज आप जानते हैं, स्वामी दयानंद सरस्वती 1875 में इन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी। दोस्तों देखिए, थियोसोफिकल सोसाइटी अभी अभी हमने इसके बारे में पढ़ा है। थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना मैडम एच पी ब्लावट्स्की और कर्नल अल्काट ने 1875 में किया था। और देखिए रामकृष्ण मिशन, रामकृष्ण मिशन ने की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने अपने गुरु रामकृष्ण परमहंस के आदर्शों और शिक्षाओं को प्रसारित करने के लिए किया था अठारह सौ सत्तानवे में। सत्य शोधक समाज, सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी? ज्योतिबा फुले ने 1873 में। और फॉरवर्ड ब्लॉक बहुत ही महत्वपूर्ण संगठन है, सुभाष चंद्र बोस के द्वारा उन्नीस सौ उनतालीस में फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की गई थी। आगे देखिए दोस्तों, स्वराज पार्टी के संस्थापक कौन रहे? मोतीलाल नेहरू। और स्वराज पार्टी की स्थापना 1923 में की गई थी। Home rule league, home rule league Annie Besant और बाल गंगाधर तिलक दो लोगों का होम रूल लीग रहा, जिसकी स्थापना 1916 में की गई थी। आदि ब्रह्म समाज, दोस्तों ब्रह्म समाज का विभाजन हुआ। आदि ब्रह्म समाज के संस्थापक देवेंद्र नाथ टैगोर थे। अठारह सौ छाछठ में आदि ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी। भारत संघ, भारत संघ या इंडिया एसोसिएशन, इसकी स्थापना सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने 1876 में किया था। मुस्लिम लीग की स्थापना दोस्तों आगा खां और सलीमुल्ला खां ने 1906 में किया था। खिलाफत आंदोलन से कौन जुड़े हुए हैं? तो अली बंधु, मोहम्मद अली और शौकत अली दोस्तों ये खिलाफत आंदोलन से जुड़े हुए हैं। 1919 में खिलाफत आंदोलन प्रारंभ किया गया था। आगे देखते हैं दोस्तों, देखिए विदेशों में क्रांतिकारी संगठनों से संबंधित प्रश्नों को देख लेते हैं। देखिए इंडिया हाउस एक संगठन था, इंडिया हाउस 1904 ईस्वी में इसकी स्थापना लंदन में श्यामजी कृष्ण वर्मा ने किया था। अभिनव भारत 1904 में इसकी स्थापना लंदन में हुई थी, बी डी सावरकर, विनायक दामोदर सावरकर के द्वारा। इंडियन इंडिपेंडेंस लीग 1907 में स्थापित हुआ था अमेरिका में तारकनाथ दास के द्वारा। दोस्तों Indian Independence League and government 1915 में काबुल में इसकी स्थापना राजा महेंद्र प्रताप ने किया था। और इंडियन इंडिपेंडेंस लीग 1942 टोक्यो में इसकी स्थापना रास बिहारी बोस के द्वारा की गई थी। तो ये है विदेशों में प्रमुख क्रांतिकारी संगठन।
एक प्रश्न आता है दोस्तों, जमींदारी एसोसिएशन या लैंड होल्डर्स सोसाइटी। देखिए, जमींदारी एसोसिएशन या लैंड होल्डर्स सोसाइटी की स्थापना 1838 में कलकत्ता में हुई थी। दोस्तों, लैंड होल्डर्स सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? द्वारिका नाथ टैगोर और उनके सहयोगी जमींदारों ने जमींदारी एसोसिएशन या लैंड होल्डर सोसाइटी की स्थापना की थी। एक प्रश्न आता है पूना सार्वजनिक सभा। दोस्तों, पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना 1870 में महादेव गोविंद रानाडे और जीवी जोशी के द्वारा की गई थी। एक प्रश्न आता है इंडियन एसोसिएशन या भारत संघ के बारे में। तो देखिए, 26 जुलाई 1876 को सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने आनंद मोहन बोस के सहयोग से इंडियन एसोसिएशन या भारत संघ की स्थापना कलकत्ता में की थी। दोस्तों, सुरेंद्र नाथ बनर्जी को दो बार कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था। ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि सुरेंद्र नाथ बनर्जी को कांग्रेस का अध्यक्ष कितनी बार चुना गया था, तो दो बार। और ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना दोस्तों अक्टूबर अठारह सौ इक्यावन में कलकत्ता में हुई थी। ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक राजेंद्र लाल मित्र और राधाकांत देव, हरिश्चंद्र मुखर्जी, देवेंद्र नाथ टैगोर आदि थे। दोस्तों, ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन जो स्थापित किया गया था, राधाकांत देव इसके अध्यक्ष और देवेंद्र नाथ टैगोर महासचिव जो है चुने गए थे। बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन, दोस्तों बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना 1885 में बम्बई में की गई थी। और देखिए इसके संस्थापक कौन थे? बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन के संस्थापक जो है फिरोज शाह मेहता, बदरुद्दीन तैयब जी और के टी तेलंग थे। और इनको जो है दोस्तों त्रिमूर्ति की संज्ञा दी जाती है, मेहता, तैयब जी और तेलंग को। देखिए तेलंग और फिरोज शाह मेहता, बदरुद्दीन तैयब जी और के टी तेलंग को जो है बॉम्बे की त्रिमूर्ति के नाम से जाना जाता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, दोस्तों इंडियन नेशनल कांग्रेस या भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी में ए ओ ह्यूम द्वारा दोस्तों की गई थी। स्वयं बी डी सावरकर और श्यामजी कृष्ण वर्मा के साथ मिलकर संयुक्त रूप से किया गया था। दोस्तों देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में ए ओ ह्यूम, इन्होंने स्वयं बी डी सावरकर और श्यामजी कृष्ण वर्मा के साथ मिलकर संयुक्त रूप से किया था। अगला प्रश्न है भीकाजी रुस्तम कामा। भीकाजी रुस्तम कामा को भारतीय क्रांति की जननी या भारतीय क्रांति की मां के रूप में जाना जाता है। और देखिए ब्रिटिश सरकार ने 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा की थी।
16 अक्टूबर जो था, 16 अक्टूबर 1905 का दिन, ये इस दिन बंगाल विभाजन प्रभावी हुआ था। दोस्तों, बंगाल विभाजन करने के समय जो गवर्नर जनरल था लॉर्ड कर्जन था और 16 अक्टूबर 1905 को जिस दिन बंगाल विभाजन प्रभावी हुआ था उस दिन पूरे बंगाल में शोक दिवस के रूप में मनाया गया था। रविन्द्रनाथ टैगोर के सुझाव पर संपूर्ण बंगाल में इस दिन को राखी दिवस के रूप में मनाया गया था और बंगाल का विभाजन लॉर्ड कर्जन 1899 से 1905 के काल में वर्ष 1905 में किया गया था। तो बंगाल का विभाजन करने वाला गवर्नर जनरल लॉर्ड कर्जन था। अब आइए देखते हैं स्वदेशी सविनय अवज्ञा आंदोलन और क्रांतिकारी आंदोलनों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो परीक्षाओं के लिए अति उपयोगी हैं। दोस्तों, स्वदेशी आंदोलन के प्रारंभ का तात्कालिक कारण बंगाल का विभाजन था और स्वदेशी आंदोलन के समय आंदोलन के प्रति जनसमर्थन एकत्र करने के उद्देश्य से अश्वनी कुमार दत्त ने स्वदेश बांधव समिति की स्थापना की थी। दोस्तों, स्वदेशी आंदोलन के दौरान वंदे मातरम भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का शीर्षक गीत बन गया था। वंदे मातरम कहाँ से लिया गया है? दोस्तों, वंदे मातरम जो है इसकी रचना, जो हमारा राष्ट्रीय गीत है वंदे मातरम, इसकी रचना बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा की गई है और ये उपन्यास आनंद मठ से लिया गया है। यहाँ पर देखिए, ब्रिटिश पत्रकार एच डब्ल्यू नेविंसन ये किस आंदोलन से जुड़े थे? तो नेविंसन स्वदेशी आंदोलन से जुड़े थे। दोस्तों, मोहम्मद अली जिन्ना जब वे राष्ट्रवादी थे तो उन्होंने खिलाफत आंदोलन को देश की स्वतंत्रता के आंदोलन से जोड़ने का विरोध किया था। तो मोहम्मद अली जिन्ना ने खिलाफत आंदोलन को देश की स्वतंत्रता के आंदोलन से जोड़ने का विरोध किया था और सितंबर 1919 में अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी का गठन किया गया था। अखिल भारतीय कांग्रेस कम, अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी का गठन सितंबर 1919 में किया गया था। दोस्तों, सितंबर 1919 में कलकत्ता में संपन्न भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विशेष अधिवेशन में महात्मा गांधी ने असहयोग के प्रस्ताव को पारित किया था। असहयोग का प्रस्ताव 1920 के कलकत्ता में संपन्न भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विशेष अधिवेशन में प्रस्तावित किया गया था और असहयोग आंदोलन का सी आर दास ने विरोध किया था। दोस्तों, नागपुर अधिवेशन बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों, नागपुर अधिवेशन दिसंबर 1920 में असहयोग प्रस्ताव सी आर दास ने ही प्रस्तावित किया था। हालांकि 1920 के कलकत्ता में विशेष अधिवेशन में उन्होंने इसका विरोध किया था। दोस्तों, गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन 1 अगस्त 1920 को प्रारंभ किया गया था और गांधी जी ने असहयोग आंदोलन शुरू होने के एक वर्ष के भीतर स्वराज प्राप्ति का नारा दिया था। तो एक वर्ष के भीतर स्वराज प्राप्ति का नारा किस आंदोलन से संबंधित है? असहयोग आंदोलन से संबंधित है।
दोस्तों, असहयोग आंदोलन के समय जमनालाल बजाज ने अपनी राय बहादुर की उपाधि वापस कर दी थी और चौरी चौरा कांड की वास्तविक तिथि जो हम लोग जानते हैं 5 फरवरी, तो दोस्तों चौरी चौरा कांड की वास्तविक तिथि 4 फरवरी 1922 है, लेकिन यदि 4 फरवरी नहीं है तो 5 फरवरी ही आप सही उत्तर मानेंगे। दोस्तों, चौरी चौरा कांड से क्षुब्ध होकर महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था और 12 फरवरी 1922 को बारदोली में हुई कांग्रेस की बैठक में आंदोलन को स्थगित करने का निर्णय लिया गया था। तो देखिए, असहयोग आंदोलन जो चौरी चौरा कांड के बाद समाप्त किया गया था, 12 फरवरी 1922 को बारदोली में हुई कांग्रेस की बैठक में आंदोलन को स्थगित करने का निर्णय लिया गया। और असहयोग आंदोलन के दौरान रविन्द्रनाथ टैगोर ने विदेशी वस्त्रों को जलाए जाने को अविवेकी या निष्ठुर बर्बादी कहा था। तो असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी वस्त्रों को जलाए जाने को निष्ठुर बर्बादी रविन्द्रनाथ टैगोर ने कहा था। दोस्तों, सी आर दास, चितरंजन दास, वे इस दौरान कांग्रेस के अध्यक्ष थे। उन्होंने कांग्रेस की अध्यक्षता से त्यागपत्र दे दिया और जनवरी 1923 में मोतीलाल नेहरू के साथ मिलकर उन्होंने स्वराज पार्टी की स्थापना की थी। दोस्तों, सी आर दास स्वराज पार्टी के अध्यक्ष और मोतीलाल नेहरू इसके महासचिव थे। तो देखिए, 1923 में मोतीलाल नेहरू और सी आर दास ने स्वराज पार्टी की स्थापना की थी। स्वराज पार्टी के अध्यक्ष सी आर दास और मोतीलाल नेहरू इसके महासचिव थे। दोस्तों 1925, दोस्तों देखिए वर्ष 1925 में विट्ठल भाई पटेल का सेंट्रल लेजिस्लेटिव या केंद्रीय विधानमंडल असेंबली का अध्यक्ष चुना जाना स्वराजियों की बहुत ही महत्वपूर्ण उपलब्धि थी। चितरंजन दास को दोस्तों देशबंधु के नाम से भी जाना जाता है। तो किस स्वतंत्रता संग्राम सेनानी को देशबंधु के नाम से जाना जाता है? वो हैं चितरंजन दास। एक जो हैं दोस्तों भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन से जुड़े हुए एक व्यक्ति हैं, दीन बंधु के नाम से किसको जाना जाता है? आपको कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर बताना है। अगला प्रश्न है या अगला तथ्य है कि महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम जो अहमदाबाद में स्थित है वहां से 78 चुने हुए साथियों के साथ सत्याग्रह के लिए कूच किया था। तो देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम से 78 चुने हुए साथियों के साथ सत्याग्रह के लिए कूच किया था। 24 दिनों की लंबी यात्रा के बाद गांधी जी ने 6 अप्रैल 1930 को दांडी में सांकेतिक रूप से नमक कानून भंग किया और इस प्रकार नमक कानून तोड़कर उन्होंने औपचारिक रूप से सविनय अवज्ञा आंदोलन का शुभारंभ किया। तो देखिए दांडी नमक मार्च जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रारंभ से संबंधित है। दोस्तों सुभाष चंद्र बोस ने गांधी जी के दांडी मार्च की तुलना नेपोलियन के एल्बा से पेरिस मार्च से किया था। तो देखिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, गांधी जी के दांडी मार्च की तुलना नेपोलियन के एल्बा से पेरिस मार्च की तुलना सुभाष चंद्र बोस द्वारा की गई थी।
दोस्तों, तमिलनाडु में गांधीवादी नेता सी राजगोपालाचारी ने त्रिचनापल्ली से वेदारण्यम तक की नमक यात्रा की थी और उन्होंने नमक कानून का उल्लंघन किया था। देखिए, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान ही धरसना नमक गोदाम पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं के धाव से पूर्व महात्मा गांधी को 5 मई 1930 को गिरफ्तार करके यरवदा जेल भेज दिया गया था। तो दोस्तों, धरसना नमक गोदाम पर जो कांग्रेस के धावा हुआ था, ये सविनय अवज्ञा आंदोलन से संबंधित है और इस समय गांधी जी को 5 मई 1930 को गिरफ्तार करके यरवदा जेल भेजा गया था। और दोस्तों, उनके स्थान पर, गांधी जी के स्थान पर सविनय अवज्ञा आंदोलन के नेता अब्बास तैयब जी को चुना गया था। अब्बास तैयब जी की गिरफ्तारी के बाद श्रीमती सरोजनी नायडू ने 21 मई 1930 को धरसना नमक गोदाम पर धावे का नेतृत्व किया था और इस लोमहर्षक घटना का विवरण अमेरिकी पत्रकार वेब मिलर ने अपने रिपोर्टिंग में किया है। एक देखिए महत्वपूर्ण प्रश्न आता है दोस्तों, पश्चिमी उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत में खान अब्दुल गफ्फार खां के नेतृत्व में खुदाई खिदमतगार नामक स्वयंसेवक संगठन स्थापित किया गया था। इनको रेड शर्ट या लाल कुर्ती आंदोलन के नाम से जाना जाता है। तो खान अब्दुल गफ्फार खां, इनको सीमांत गांधी के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों। इनके नेतृत्व में खुदाई खिदमतगार नामक स्वयंसेवक संगठन का गठन किया गया था और इन्हें लाल कुर्ती के नाम से जाना जाता है। अगला है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान पेशावर में गढ़वाल रेजिमेंट के सिपाहियों ने चंद्र सिंह गढ़वाली के नेतृत्व में निहत्थी भीड़ पर गोली चलाने से इनकार कर दिया था। तो गढ़वाल रेजिमेंट के सिपाहियों ने निहत्थी भीड़ पर गोली गोली चलाने से इनकार किया था सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान पेशावर में। दोस्तों, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान मणिपुर की जनजातियों ने भी सक्रिय भागीदारी दिखाई और यहाँ पर आंदोलन का नेतृत्व हैपो जदोनांग और उनके पश्चात नगा जनजाति की महिला रानी गैडिनल्यू ने किया था और गैडिनल्यू को रानी की उपाधि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दिया था। दोस्तों, ये जो नगा आंदोलन था सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय, तो दोस्तों इसको जिया तरंग आंदोलन भी कहा जाता है। अगला तथ्य है कि अक्टूबर 1934 में गांधी जी ने अपना पूरा समय हरिजनोत्थान में लगाने के लिए सक्रिय राजनीति से स्वयं को हटाने का निश्चय किया था। और देखिए, सितंबर 1932 में गांधी जी ने हरिजन कल्याण के लिए अखिल भारतीय छुआछूत विरोधी लीग की स्थापना की और हरिजन नामक साप्ताहिक पत्र का प्रकाशन किया था। तो ये वर्ष था सितंबर 1932, जब गांधी जी ने हरिजन कल्याण के लिए अखिल भारतीय छुआछूत विरोधी लीग की स्थापना की और हरिजन नामक साप्ताहिक पत्र का प्रकाशन शुरू किया। दोस्तों, गांधी इरविन समझौता, देखिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में। गांधी इरविन समझौते के परिप्रेक्ष्य में किसने गांधी और इरविन को दो महात्मा की संज्ञा दी थी? तो ये थी श्रीमती सरोजनी नायडू। दोस्तों, गांधी इरविन समझौते के परिप्रेक्ष्य में सरोजनी नायडू ने गांधी और इरविन को the two Mahatmas की संज्ञा दी थी। गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 को संपन्न हुआ था। और दोस्तों, इरविन के जीवनीकार एलन कैंपबेल जॉनसन ने गांधी इरविन समझौते में क्या किया था? गांधी इरविन समझौते में महात्मा गांधी के लाभों को सांत्वना पुरस्कार या कंसोलेशन प्राइजेज कहा था। तो यहाँ पर देखिए, जो इरविन था, लॉर्ड इरविन, इसके जीवनीकार एलन कैंपबेल जॉनसन ने गांधी इरविन समझौते में महात्मा गांधी के लाभों को सांत्वना पुरस्कार कहा था। दोस्तों, सुभाष चंद्र बोस ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन 1931 को महात्मा गांधी की लोकप्रियता और सम्मान की पराकाष्ठा माना है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि सुभाष चंद्र बोस ने महात्मा गांधी की लोकप्रियता और सम्मान की पराकाष्ठा जो है किस अधिवेशन को माना है? तो ये था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन 1931। सांप्रदायिक पंचाट या कम्युनल अवार्ड से संबंधित जो प्रश्न पूछा जाता है, 16 अगस्त 1932 को रैमजे मैकडोनाल्ड ने अपने सांप्रदायिक अधिनिर्णय की घोषणा की थी, जिसको सांप्रदायिक पंचाट या कम्युनल अवार्ड कहा जाता है। और दोस्तों, गांधी जी ने अपना पहला आमरण अनशन या फास्ट अनटू डेथ इसको कहा जाता है, आमरण अनशन को ये कब किया था? तो गांधी जी ने अपना पहला आमरण अनशन 20 सितंबर 1932 को यरवदा जेल में रहते हुए ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक निर्णय या कम्युनल अवार्ड के विरुद्ध प्रारंभ किया था। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। गांधी जी ने 20 सितंबर 1932 को यरवदा जेल में अपना पहला आमरण अनशन रैमजे मैकडोनाल्ड जो ब्रिटिश प्रधानमंत्री थे उनके कम्युनल अवार्ड के विरुद्ध प्रारंभ किया था। दोस्तों, 24 सितंबर 1932 ये बहुत ही महत्वपूर्ण तिथि है। इस तिथि को पूना समझौता हस्ताक्षरित किया गया था और इसमें दलित वर्ग की ओर से डॉक्टर अंबेडकर ने और हिंदू जात की ओर से पंडित मदन मोहन मालवीय ने पूना समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। और ये कहा जाता है दोस्तों, ये भी कहा जाता है कि पूना समझौता अंबेडकर और गांधी के बीच हुआ था, लेकिन दलित वर्ग की ओर से यहाँ पर डॉक्टर अंबेडकर ने पूना पैक्ट पर और हिंदू जाति की ओर से पंडित मदन मोहन मालवीय ने इस समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। दोस्तों, सांप्रदायिक अवार्ड में प्रांतीय विधानमंडलों में दलितों के लिए सुरक्षित सीटों की संख्या 71 थी, जिसे पूना पैक्ट में बढ़ाकर 148, मद्रास में 30, सिंध सहित बंबई में 15, पंजाब में 8, बिहार और उड़ीसा में 18, मध्य प्रांत में 20, असम में 7, बंगाल में 30 और संयुक्त प्रांत में 20 कर दिया गया था। तो देखिए, सांप्रदायिक अवार्ड में प्रांतीय विधानमंडलों में दलितों के लिए सुरक्षित सीटों की संख्या 71 थी, जबकि पूना पैक्ट में इसको बढ़ाकर 148 कर दिया गया था। ये प्रश्न भी पूछ सकता है।
यहाँ पर देखिए दोस्तों, दलित वर्गों का संघ, एक प्रश्न पूछता है, दलित वर्गों का संघ या डिप्रेस्ड क्लास लीग की स्थापना डॉक्टर अंबेडकर ने नहीं बल्कि बाबू जगजीवन राम ने की थी। तो यहाँ पर देखिए एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, दलित वर्गों का संघ या डिप्रेस्ड क्लास लीग की स्थापना बाबू जगजीवन राम ने किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, all India scheduled caste federation. देखिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण संघ है। All India scheduled caste federation की स्थापना डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने वर्ष 1942 में की थी और all India depressed classes association की स्थापना 1926 में एम सी राजा की अध्यक्षता में हुई थी। तो यहाँ पर देखिए तीन संघ हैं, दलित वर्गों का संघ यानी डिप्रेस्ड क्लास लीग की स्थापना बाबू जगजीवन राम ने, all India scheduled caste federation doctor Bhimrao Ambedkar ने और all India depressed classes association जो था इसकी स्थापना एम सी राजा ने की थी। दोस्तों यहाँ पर देखिए 14 अगस्त 1931 को बंबई में महात्मा गांधी से वार्ता के दौरान डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा था, इतिहास बताता है कि महात्मा गांधी क्षणिक भूत की तरह धूल उड़ाते हैं लेकिन अस्तर नहीं उठाते। महात्मा गांधी क्षणिक भूत की तरह धूल उड़ाते हैं, अस्तर नहीं उठाते। ये बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का गांधी जी के बारे में कथन है। दोस्तों जयप्रकाश नारायण एक प्रमुख गांधीवादी नेता, समाजवादी चिंतक थे और इनको लोक नायक के नाम से जाना जाता है। और आपको बता दें, आपके लिए एक प्रश्न है कि जयप्रकाश नारायण द्वारा चलाए गए आंदोलन को क्या कहा जाता है। अब आइए देखते हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग विधायी संशोधन या ब्रिटिश इंडिया एक्ट से संबंधित प्रश्न को। वर्ष 1935 के भारत सरकार अधिनियम के आधार पर फरवरी 1937 में प्रांतीय विधानमंडलों के चुनाव हुए, जिसमें कांग्रेस ने अपने प्रतिद्वंदी दलों का सफाया करते हुए पांच प्रांतों में मद्रास, बिहार संयुक्त प्रांत, मध्य प्रांत और उड़ीसा में पूर्ण बहुमत प्राप्त किया था। तो देखिए ये प्रश्न आता है कि 1937 में प्रांतीय विधानमंडलों के चुनाव में कांग्रेस ने कितने प्रांतों में पूर्ण बहुमत प्राप्त किया था? तो पांच प्रांतों में। और एक प्रश्न और आता है कि वर्ष 1935 के अधिनियम के उपरांत 1937 में हुए चुनाव में गठित कांग्रेस मंत्रिमंडलों का कार्यकाल कितना समय था? तो ये था 28 माह, दो साल चार महीने जो था ये 1937 में चुनाव के जो चुनाव हुए थे उनमें कांग्रेस मंत्रिमंडलों का कार्यकाल था। देखिए कांग्रेसी मंत्रिमंडलों के त्यागपत्र देने की खुशी में जिन्ना द्वारा भारत के सभी मुसलमानों से 22 दिसंबर दिन शुक्रवार उन्नीस सौ उनतालीस के दिन मुक्ति दिवस या डे ऑफ डिलीवरेंस मनाने का आह्वान किया था। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है मुक्ति दिवस। मुक्ति दिवस कब मनाया गया? तो दोस्तों क्यों मनाया गया? तो कांग्रेसी मंत्रिमंडलों के त्यागपत्र देने की खुशी में मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा भारत के सभी मुसलमानों से 22 दिसंबर उन्नीस को मुक्ति दिवस मनाने का आह्वान किया गया था। और यहाँ पर देखिए वर्ष 1938 के कांग्रेस के हरिपुरा, जो कि गुजरात में स्थित है, हरिपुरा कांग्रेस अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस को पहली बार निर्विरोध कांग्रेस अध्यक्ष चुना गया था। तो 1938 के कांग्रेस के हरिपुरा गुजरात कांग्रेस अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस को कांग्रेस के पहली बार निर्विरोध अध्यक्ष चुना गया था। और दोस्तों उन्नीस सौ उनतालीस के त्रिपुरी जो मध्य प्रदेश अधिवेशन हुआ था, उसमें गांधी जी द्वारा समर्थित पी सीतारमैया, जिनका पूरा नाम पट्टाभि सीतारमैया है, उनको पराजित करके सुभाष चंद्र बोस 9 अगस्त उन्नीस जो है सुभाष चंद्र बोस फिर से दोस्तों कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। लेकिन महात्मा गांधी के जो है नाराज़गी पे या महात्मा गांधी से विवाद या मनमुटाव के कारण उन्होंने इसको इससे त्यागपत्र दे दिया था और उन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? तो दोस्तों 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ हुआ और आंदोलन प्रारंभ होने के होते ही ऑपरेशन जीरो आवर के तहत गांधी जी और अन्य बड़े कांग्रेस नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया था। गांधी जी को गिरफ्तार करके सरोजनी नायडू सहित पूना के आगा खां पैलेस में रखा गया था। दोस्तों भारत छोड़ो आंदोलन देखिए, भारत छोड़ो आंदोलन 1942 के समय भारत का प्रधान सेनापति पूछता है कौन थे, तो गवर्नर जनरल जो होता था वो भारत का प्रधान सेनापति कहा जाता था। तो भारत छोड़ो आंदोलन 1942 के समय भारत का प्रधान सेनापति या गवर्नर जनरल लॉर्ड वेवेल था। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बंबई के विभिन्न भागों से कांग्रेस का गुप्त रेडियो प्रसारित किया जाता था, जिसे दोस्तों मद्रास तक सुना जा सकता था। राम मनोहर लोहिया, दोस्तों राम मनोहर लोहिया भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान नियमित रूप से इस रेडियो पर प्रसारण करते थे। और एक महिला कार्यकर्ता थी उषा मेहता, इन्होंने कांग्रेस के भूमिगत रेडियो का संचालन करने वाले छोटे से दल की ये एक महत्वपूर्ण सदस्य थीं। महात्मा गांधी के भारत छोड़ो आंदोलन या क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान अमेरिकी पत्रकार लुई फिशर, जो कि महात्मा गांधी का जीवनीकार है, वो उनके साथ थे। दोस्तों भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जयप्रकाश नारायण ने हजारीबाग के सेंट्रल जेल से फरार होकर भूमिगत गतिविधियों को संगठित किया था। और भारत छोड़ो आंदोलन 1942 के दौरान बम्बई में कांग्रेस सम्मेलन को संबोधित करते हुए गांधी जी ने जो भाषण दिया था उसके बारे में पी सीतारमैया ने लिखा है कि वास्तव में गांधी जी उस दिन अवतार और पैगंबर की प्रेरक शक्ति से प्रेरित होकर भाषण दे रहे थे। तो देखिए भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बम्बई के कांग्रेस सम्मेलन को संबोधित करते हुए गांधी जी के भाषण के बारे में पट्टाभि सीतारमैया ने ये लिखा है कि वास्तव में गांधी जी उस दिन अवतार और पैगंबर की प्रेरक शक्ति से प्रेरित होकर भाषण दे रहे थे।
दोस्तों, भारत छोड़ो आंदोलन की महत्वपूर्ण विशेषता क्या थी? तो ये विशेषता थी देश के कई स्थानों पर एक समानांतर सरकार की स्थापना। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान अंग्रेजी सत्ता के स्थान पर कई स्थानों पर समानांतर सरकार की स्थापना हुई थी, जिसमें महत्वपूर्ण रूप से बलिया में अगस्त 1942 में चित्तू पांडे के नेतृत्व में, तामलुक यानी मिदनापुर में बंगाल में दिसंबर 1942 से सितंबर 1944 तक यहाँ की जातीय सरकार ने तूफान पीड़ितों की सहायता के लिए कार्यक्रम प्रारंभ किया था। तो बलिया, तामलुक, सतारा। दोस्तों सतारा महाराष्ट्र में है। सतारा महाराष्ट्र में उन्नीस के मध्य से 1945 तक ये सबसे लंबे समय तक चलने वाली समानांतर सरकार थी और यहाँ पर एंटी गवर्नमेंट या प्रति सरकार के नाम से समानांतर सरकार स्थापित की गई थी। इसके प्रमुख नेता why we Chavan और नाना पाटिल थे। यहाँ पर देखिए दोस्तों, भारत छोड़ो आंदोलन के प्रारंभ होने के समय गिरफ्तार गांधी जी को 6 मई 1944 को बीमारी के आधार पर रिहा कर दिया गया था और विंस्टन चर्चिल ने गांधी जी के रिहाई के संबंध में कहा था कि जब हम हर जगह जीत रहे हैं तो ऐसे वक्त में हम एक कमबख्त बुढ़े के सामने कैसे झुक सकते हैं जो हमेशा हमारा दुश्मन रहा है। तो ये कथन विंस्टन चर्चिल का है। दोस्तों, भारत छोड़ो आंदोलन या क्विट इंडिया मूवमेंट का नारा किसने दिया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन या क्विट इंडिया और करो या मरो यानी डू और डाई का नारा यूसुफ मेहर अली ने निर्मित किया था। दोस्तों, करो या मरो डू और डाई ये महात्मा गांधी ने कहा था, लेकिन ये नारा यूसुफ मेहर अली द्वारा बनाया गया था। नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म 23 जनवरी अठारह सौ सत्तानवे को उड़ीसा के कटक में हुआ था। सिलेबस में सुभाष चंद्र बोस से संबंधित प्रश्नों को अलग से इसमें मेंशन किया गया है, तो इसलिए आपको जानना जरूरी है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म 23 जनवरी अठारह सौ सत्तानवे को उड़ीसा में कटक में हुआ था। सुभाष चंद्र बोस को वर्ष 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष बनने के बाद गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा शांति निकेतन में देश नायक की उपाधि से सम्मानित किया गया था। तो देश नायक रविन्द्रनाथ टैगोर ने देश नायक की उपाधि किसे दी थी? तो सुभाष चंद्र बोस को। दोस्तों, महात्मा गांधी ने सुभाष चंद्र बोस को देशभक्तों का देशभक्त कहा था। तो ये भी महत्वपूर्ण तथ्य है कि सुभाष चंद्र बोस को देशभक्तों का देशभक्त किसने कहा था? महात्मा गांधी ने। और दोस्तों, आज़ाद हिंद फौज की स्थापना किसके दिमाग के उपज थी? तो आज़ाद हिंद फौज की स्थापना मूल रूप से कैप्टन मोहन सिंह ने की थी और आज़ाद हिंद फौज की पहली डिवीजन का औपचारिक गठन सितंबर 1942 में हुआ था और कैप्टन मोहन सिंह इसके पहले सेनापति बने थे। 21 अक्टूबर उन्नीस को सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में स्वतंत्र भारत की अस्थायी सरकार आज़ाद हिंद सरकार का गठन किया था। तो ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने स्वतंत्र भारत की अस्थायी सरकार का गठन कहाँ पर किया था? तो उत्तर है सिंगापुर में 21 अक्टूबर 1943 को सुभाष चंद्र बोस ने स्वतंत्र भारत की अस्थायी सरकार आज़ाद हिंद सरकार का गठन किया था। आज़ाद हिंद फौज का गठन कब किया गया? 4 जुलाई 1943 को सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में। और कांग्रेस ने आज़ाद हिंद फौज बचाओ समिति का गठन किया था, जिसमें भूला भाई देसाई के नेतृत्व में तेज बहादुर सप्रू, कैलाश नाथ काटजू, अरुणा आसफ अली और जवाहरलाल नेहरू प्रमुख वकीलों में शामिल थे। और इसको लाल किला जो है जो है लाल किला केस के नाम से जाना जाता है। दोस्तों 14-15 जून 1947, इस 14-15 जून 1947 को अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की बैठक में भारत के विभाजन के विपक्ष में खान अब्दुल गफ्फार खान ने मतदान किया था। तो एक प्रश्न ये है, खान अब्दुल गफ्फार खान भारत के विभाजन के पक्ष में नहीं थे और 14-15 जून 1947 को अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की जो बैठक हुई थी उसमें खान अब्दुल गफ्फार खान ने जो है विभाजन के विपक्ष में मतदान किया था। यहाँ पर देखिए, डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू ने वर्ष 1947 में कांग्रेस कमेटी की बैठक द्वारा विभाजन के प्रस्ताव पारित होने को राष्ट्रवाद का संप्रदायवाद के पक्ष में समर्पण के रूप में इसको सैफुद्दीन किचलू ने लिया था। और 15 अगस्त 1947 की मध्यरात्रि केंद्रीय असेंबली में जनगण मन और इकबाल का गीत सारे जहां से हिंदुस्तान, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा एम एस सुब्बुलक्ष्मी ने गाया था। और एक प्रश्न और आता है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन 1747 से 1748। और स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल सी राजगोपालाचारी 1948 से 1950 थे। दोस्तों सी राजगोपालाचारी 1948 से 1950 के दौरान स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय और अंतिम गवर्नर जनरल थे। तो देखिए, सी राजगोपालाचारी स्वतंत्र भारत के प्रथम और अंतिम गवर्नर जनरल थे, क्योंकि उनके बाद गवर्नर जनरल का पद समाप्त कर दिया गया था। स्वतंत्र भारत के प्रथम कानून या विधि मंत्री कौन थे? तो बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। और आर कोपलैंड एक विचारक हैं, इन्होंने लिखा था कि भारतीय राष्ट्रवाद अंग्रेजी राज की ही संतति थी। तो देखिए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण कथन है, भारतीय राष्ट्रवाद अंग्रेजी राज की संतति थी, आर कोपलैंड का कथन है।
G V Mavalankar, G V Mavalankar Ganesh Vasudev Mavalankar 1946 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के अध्यक्ष बने थे और ऐसे प्रथम अध्यक्ष थे जिन्होंने औपचारिक विग त्याग कर गांधी टोपी पहनकर सदन की अध्यक्षता की थी। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, गणेश वासुदेव मावलंकर जो 1946 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के अध्यक्ष बने थे, वो ऐसे पहले अध्यक्ष थे जिन्होंने औपचारिक विग त्याग कर गांधी टोपी पहनकर सदन की अध्यक्षता की थी। दोस्तों, गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर को महान प्रहरी या the great sentinel Mahatma Gandhi ने कहा था। गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर को महान प्रहरी की उपाधि महात्मा गांधी ने दी थी। जय जवान जय किसान का नारा आप जानते हैं कि भारत के भूतपूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री ने दिया था। भारत छोड़ो आंदोलन जो कि 9 अगस्त 1942 को प्रारंभ हुआ था, उसके समय महात्मा गांधी ने क्या कहा था? आज़ादी हमारी पहुंच के अंतर्गत है, हमें इसे कस कर पकड़ना चाहिए। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 9 अगस्त 1942 को गांधी जी ने कहा था कि आज़ादी हमारी पहुंच के अंतर्गत है, हमें इसे कस कर पकड़ना चाहिए। और पंडित जवाहरलाल नेहरू ने स्वतंत्रता के बाद ये कहा था कि प्रत्येक वस्तु प्रतीक्षा कर सकती है परंतु कृषि नहीं। तो ये जवाहरलाल नेहरू का कथन है। जवाहरलाल नेहरू के जीवनीकार कौन हैं? फ्रैंक मोरिस जवाहरलाल नेहरू के जीवनीकार हैं। दोस्तों, लॉर्ड माउंटबेटन जो 1947-48 में भारत के विभाजन के लिए उसने मोहम्मद अली जिन्ना को उत्तरदायी ठहराया था। लॉर्ड माउंटबेटन ने भारत के विभाजन के लिए मोहम्मद अली जिन्ना को उत्तरदायी ठहराया। और दोस्तों, अगस्त 1923 में संपन्न बनारस हिंदू महासभा के अधिवेशन की अध्यक्षता पंडित मदन मोहन मालवीय के द्वारा की गई थी। बनारस हिंदू अधिवेशन या बनारस हिंदू महासभा के अधिवेशन की अध्यक्षता पंडित मदन मोहन मालवीय के द्वारा की गई थी। अगला है पी सीतारमैया या डॉक्टर पट्टाभि सीतारमैया प्रमुख राष्ट्रवादी और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सरकारी इतिहासकार थे और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का इतिहास इन्होंने लिखा है। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का इतिहास डॉक्टर पी सीतारमैया की कृति है। वर्ष उन्नीस सौ उनतीस के मध्य भारत सरकार ने भारतीय श्रम पर एक राजकीय आयोग की नियुक्ति की थी और J H Whitley, Whitley commission भारतीय श्रम से संबंधित है, जे एच व्हिटले इसके अध्यक्ष नियुक्त हुए थे। दोस्तों, बंगाल का दुर्भिक्ष या अकाल किस वर्ष आया था? तो ये वर्ष था उन्नीस सौ तिरालीस, याद रखिएगा। बंगाल का दुर्भिक्ष या अकाल उन्नीस सौ तिरालीस से संबंधित है।
शीत युद्ध काल, कोल्ड वार को आप जानते हैं। शीत युद्ध क्या था? तो दो महाशक्तियां दोस्तों, संयुक्त राज्य अमेरिका जो पूंजीवादी गुट का नेतृत्व कर रही थी और सोवियत संघ गणराज्य जो साम्यवादी गुट का नेतृत्व कर रहा था, इनके बीच विचारधारात्मक और मनोवैज्ञानिक युद्ध को शीत युद्ध कहा जाता है, जब कोई आमने सामने का युद्ध नहीं हुआ था। दोस्तों शीत युद्ध काल में विश्व स्तर पर शांति और पारस्परिक सहयोग की स्थापना करने के लिए भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू द्वारा गुटनिरपेक्षता का सिद्धांत या नॉन अलाइनमेंट थियरी प्रस्तुत किया गया था। एक देखिए प्रश्न है कि प्रसिद्ध बंगला उपन्यासकार बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय अठारह सौ अट्ठावन में कलकत्ता विश्वविद्यालय के प्रथम स्नातक थे। तो प्रसिद्ध बंगला उपन्यासकार बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय अठारह सौ अट्ठावन में कलकत्ता विश्वविद्यालय के प्रथम स्नातक थे। अब्दुल कलाम आज़ाद, दोस्तों अब्दुल कलाम आज़ाद ये देवबंद से संबंधित थे और इन्होंने अल नौदाह का प्रकाशन किया था। अल हिलाल जो है पत्र, इसका संपादन किसने किया था, आपके लिए एक प्रश्न है। अगला है दोस्तों, भारत में सर्वप्रथम केरल में उन्नीस सौ सत्तावन में साम्यवादी सरकार या कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार की स्थापना हुई थी और भारत के आर्थिक विकास के लिए गांधी जी ने लघु और कुटीर उद्योगों के विकास पर बल दिया था। वहीं नेहरू जो है उनसे विपरीत भारी औद्योगिकरण के पक्षधर थे। तो ये था आज का वीडियो दोस्तों। इसमें आपने अधीनस्थ सेवा आयोग द्वारा आयोजित पेट परीक्षा यानी प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण सामान्य ज्ञान या सामान्य अध्ययन के अंतर्गत भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के महत्वपूर्ण प्रश्नों को आपने देखा, जो आपके आगामी पेट परीक्षा और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं के आधुनिक भारत और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के लिए बहुत ही उपयोगी तथा महत्वपूर्ण है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा और वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।